ये देखो, नई बाइक के साथ मैंने ग्यारह हज़ार दो सौ पच्चीस रुपये की Insurance policy ली, जो कि पाँच साल के लिए वैलिड है। फिर भी मुझे एक साल के बाद छः हज़ार पाँच सौ बासठ रुपये का Insurance policy लेना पड़ा। Hello friends, welcome to mechanical tech Hindi. Friends, अगर आप कोई भी नई बाइक, Scooter या दूसरी कोई भी two-wheeler को खरीदने वाले हो या आपने कुछ समय पहले कोई भी two-wheeler को खरीदा है, तो आगे इस वीडियो में आपको इन two-wheelers के इंश्योरेंस से जुड़ी हुई कुछ बहुत ही इंपॉर्टेंट बातें बताने वाला हूं, जिसकी आपको सही सही और पूरी जानकारी होनी चाहिए। नहीं तो कम जानकारी होने की वजह से या गलत जानकारी होने की वजह से आपका हजारों का नुकसान हो सकता है। अब फ्रेंड्स, कुछ समय पहले insurance regulatory and development authority of India ने जो two-wheelers का इंश्योरेंस का पॉलिसी है उसके नियमों में चेंजेस किया और ये नियम बनाया कि आपको नए two-wheeler के साथ पाँच साल का जो Insurance policy है वो लेना ही होगा। और अभी ऐसा हो भी रहा है, आप ले भी रहे हो और कुछ समय पहले से लेते आ रहे हो। अभी जो पाँच साल वाला Insurance policy है इसको लेकर बहुत सारे डाउट है, बहुत सारे एफएक्यू है, बहुत सारे if and but है, जिसके वजह से लोगों को कंफ्यूजन होता है और सही जानकारी नहीं होने की वजह से नुकसान हो सकता है। तो आगे इस वीडियो में आपको जो पाँच साल का Insurance policy है इसको लेकर सारे पॉइंट्स को बताने वाला हूं। शुरुआत मैं करता हूं बेसिक लेवल के साथ, फिर मैं आपको इसके बारे में एडवांस लेवल पे बताऊंगा, एडवांस बातों को बताऊंगा। हालांकि जो बेसिक बातें हैं उसकी जानकारी बहुत से लोगों को होगी, फिर भी इसे बताना जरूरी है ताकि आज का टॉपिक अच्छी तरह से पूरी तरह से क्लियर हो सके। अब फ्रेंड्स, ये जो पाँच साल का इंश्योरेंस आपको two-wheeler के साथ मिल रहा है, बेसिकली ये दो पार्ट में मिलता है। पहला जो पार्ट है वो शुरू के एक साल के लिए होता है और शुरू के एक साल के लिए जो Insurance policy है वो OD and TP insurance policy होता है, यानी कि own damage and third party insurance policy. और गाड़ी खरीदने के एक साल के बाद अगर आपका एक्सीडेंट हो जाता है तो उसमें क्या होता है कि ओडी है, यानी कि आपकी गाड़ी का कोई भी नुकसान हो वो उस Insurance policy में कवर हो जाता है। और आपकी वजह से थर्ड पार्टी का अगर कोई भी डैमेज होता है, जान माल की कोई भी हानि होती है, थर्ड पार्टी का किसी दूसरे का गाड़ी का या फिर प्रॉपर्टी का कोई भी नुकसान होता है तो वो भी उस Insurance policy में कवर हो जाती है। और जैसे ही एक साल खत्म हो जाता है तो अगले चार साल तक सिर्फ टीपी यानी कि third party insurance policy ही वैलिड होती है, वही होती है। और एक साल कंप्लीट होने के बाद अगर आपका एक्सीडेंट होता है तो आपकी गाड़ी का कोई भी डैमेज उसमें कवर नहीं होगा, सिर्फ जो दूसरे के गाड़ी का प्रॉपर्टी का कोई भी डैमेज हुआ वो ही कवर होता है। ये है पाँच साल की Insurance policy. और इसे बेहतर तरीके से समझने के लिए मैं आपको एग्जांपल ही बता देता हूँ। ये जो बाइक देख रहे हो आप, इसे मैंने पिछले साल खरीदा था और इस बाइक के साथ मैंने S B I general insurance का Insurance policy को लिया था, जो कि पाँच साल के लिए ही था और जो प्रीमियम अमाउंट था वो था ग्यारह हजार दो सौ पच्चीस रुपए। आप यहाँ पे देख रहे हो कि जो ओडी है वो सिर्फ एक साल के लिए यानी कि एक फरवरी दो हज़ार इक्कीस से लेकर इकतीस जनवरी दो हज़ार बाईस तक ही वैलिड था। और जो third party insurance policy है वो पाँच साल यानी कि एक फरवरी दो हज़ार इक्कीस से लेकर इकतीस जनवरी दो हज़ार छब्बीस तक वैलिड है। अब फ्रेंड्स, एक साल कंप्लीट होने के बाद जो अगला चार साल है वहां पे आपको दो फायदे मिल जाते हैं। एक तो थर्ड पार्टी का जो डैमेज है वो कवर हो जाता है, दूसरा, इन केस अगर ट्रैफिक पुलिस आपको पकड़ती है तो यहाँ पे फायदा हो जाता है कि अगर आप Insurance policy दिखाते हो तो आपका कोई भी चालान, कोई भी फाइन इंश्योरेंस की वजह से पाँच सालों तक नहीं लगता है। तो फ्रेंड्स, वीडियो में यहाँ तक जो इंश्योरेंस से जुड़ी हुई जो बेसिक लेवल की जानकारी है वो तो कंप्लीट हो गई। अब हम लोग आते हैं एडवांस लेवल की जानकारी के ऊपर में, और यहाँ पे टोटल तीन पॉइंट्स है। वैसे वीडियो आपको अगर अभी तक अच्छा लग रहा हो तो वीडियो को लाइक जरूर कर दे, और अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर ले। चलिए पॉइंट नंबर वन पे आते हैं। तो एक साल कंप्लीट हो गया, आपका जो OD Insurance है वो फेल हो गया, ठीक है, वो एक्सपायर हो गया, लेकिन पाँच साल वाला इंश्योरेंस है। तो अब यहाँ पे क्या कर सकते हो, तो पॉइंट नंबर वन यही है कि एक साल कंप्लीट होने के बाद आप अपनी मर्जी से अपनी बाइक, Scooter या किसी भी Two-wheeler का आगे का ओडी डैमेज ले सकते हो, Insurance policy ले सकते हो। और यहाँ पर आप ये भी समझ लो कि ये कोई जरूरी नहीं है कि पहले आपका जिस कंपनी का Insurance policy आपको वही लेना है, ये कोई जरूरी नहीं है। दोबारा से जब आप ओडी एक साल, दो साल, तीन साल, जितने साल के लिए भी ले रहे हो, वो आप किसी दूसरी कंपनी का भी ले सकते हो। मैं आपको एग्जाम्पल ही बताता हूँ। मैंने अपने बाइक का जो शुरू में इंश्योरेंस कराया था वो था S B I general insurance, ठीक है। और अभी जो मैंने Insurance policy लिया है वो है I C I C I Lombard general insurance, जो प्रीमियम अमाउंट है वो है छः हज़ार पाँच सौ बासठ का। और आप देख सकते हो कि अभी मैंने एक साल के लिए लिया है, एक फरवरी दो हज़ार बाईस से लेकर इकतीस जनवरी दो हज़ार तेईस तक। तो आपके पास चॉइस है, चाहे आप सेम कंपनी का ही ले लो, लेकिन चाहो तो आप किसी दूसरी कंपनी का, अगर आपको अच्छा अमाउंट वगैरह प्रीमियम वगैरह मिल रहा है, अच्छी क्वालिटी मिल रही है, अच्छा Insurance policy मिल रहा है, तो आप वो ले सकते हो। तो यहाँ पे पॉइंट वन क्लियर। अब आओ पॉइंट टू के ऊपर में। यह भी जानना जरूरी है कि अगर आपने दो अलग अलग कंपनी का इंश्योरेंस ले लिया, पहले पाँच साल वाला Insurance policy अलग कंपनी का, बाद में अलग ले लिया, तो फिर इन केस ऑफ एक्सीडेंट क्या हो सकता है। अपन इस पॉइंट को बताने से पहले कार से जुड़ी हुई कुछ इंपॉर्टेंट बातें हैं वो मैं आपको बता देता हूँ। अब मैं आपको बताना चाहूंगा कि अगर आपके पास कार है और आप अपने कार के लिए 100% जेन्युइन Spare Parts चाहते हो तो इसमें आपकी हेल्प करेगा Boodmo dot com. Boodmo dot com online spare parts के एक्सपर्ट हैं और यहां से आप इंडियन कंपनीज के साथ साथ जितनी भी विदेशी कंपनी की कार्स है उनके भी 100% जेन्युइन Spare Parts आसानी से ऑर्डर कर सकते हो। इंटरफेस बहुत ही आसान है, जस्ट आपको अपने कार की manufacturing company, model, year, variant को डालना है। उसके बाद आप अपने कार के मॉडल के हिसाब से 100% जेन्युइन Spare Parts आसानी से यहाँ पे सर्च कर सकते हो। साथ ही आपको यहाँ पे अपने कार के मॉडल के हिसाब से OEM catalogue भी देखने को मिल जाएगा। कार के हर एक सेक्शन के लिए, जैसे कि इंजन, ट्रांसमिशन, स्टीयरिंग और बाकी के सभी सेक्शन के लिए अलग-अलग कैटलॉग आपको देखने को मिल जाएगा। उस कैटलॉग में उस सेक्शन के सारे पार्ट्स का आपको डिटेल देखने को मिलेगा। पार्ट का नाम, पार्ट का नंबर, पार्ट का डिस्क्रिप्शन, वो पार्ट कितना लगेगा, ये सब आप यहाँ पे देख सकते हो। साथ ही आप हर एक पार्ट की अपने कार के साथ कंपैटिबिलिटी को भी चेक कर सकते हो और अगर पार्ट आपके कार के साथ कंपैटिबल हो जाए तो फिर आप उसे आसानी से यहां से ऑर्डर कर सकते हो। यहां पे आपको 10 दिन का रिटर्न पॉलिसी भी देखने को मिल जाएगा। तो Boodmo डॉट कॉम के ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो प्लीज आप Boodmo डॉट कॉम पे जाए और वहां से अपने कार के लिए Spare Parts को जरूर से ऑर्डर करें।
चलिए पॉइंट नंबर टू क्या मैं आपको समझा देता हूं। तो in case of accident, accident हो जाता है और आपका जो Own damage वाला है वो किसी दूसरी इंश्योरेंस कंपनी का है और जो पहले पाँच साल वाला है, जो थर्ड पार्टी वाला है, वो किसी दूसरी इंश्योरेंस कंपनी का है, तो कोई दिक्कत की बात नहीं है। एक्सीडेंट होगा तो आपका जो भी डैमेज है तो आपके जो करंट पॉलिसी जिस कंपनी की है उसके अंडर में वो काम हो जाएगा आपका, और जो थर्ड पार्टी है जिस भी कंपनी का है वो, तो थर्ड पार्टी का जो भी डैमेज है वो वहाँ पर कवर हो जाएगा। तो कोई दिक्कत कोई परेशानी नहीं है कि दो अलग अलग Insurance policy होगा तो आपको कोई परेशानी नहीं होने वाला, आप इस बात को समझ ले। और कई बार क्या होता है कि शोरूम वाले आपको बेवकूफ़ बनाते हैं, जो इंश्योरेंस कंपनी वाले आपको बेवकूफ़ बनाती है कि नहीं सर आपका थर्ड पार्टी किसी और का रहेगा, आप किसी और का ले लोगे तो दिक्कत होगा, आप इस बेवकूफ़ी में नहीं पड़े। और इसी वजह से मैंने क्या किया है कि अपने बाइक का मैंने आपको एग्जांपल देने के लिए किसी और कंपनी का लिया है, तो आप देख सकते हो मैंने खुद भी लिया है, कोई इशू कोई परेशानी नहीं है। पॉइंट नंबर थ्री पे आ जाते हैं तो मैं आपको बताना चाहूँगा कि ये कोई ज़रूरी नहीं कि जिस शोरूम से आपने इंश्योरेंस लिया, जिस शोरूम से आपने बाइक वगैरह लिया है, Scooter लिया है, आप वहीं पर जाके दोबारा से इंश्योरेंस कराओ। ये कोई इशू कोई ज़रूरी, ये कोई ज़रूरी mandatory बात नहीं है। मैं आपको बताना चाहूँगा, आपकी मर्जी है, आप चाहो तो शोरूम में जाके करा लो, वेल गुड, कोई दिक्कत की बात नहीं है। लेकिन आप चाहो तो घर बैठे बहुत सारे पॉलिसी बाजार, एको, बहुत सारे ऑप्शन है, बहुत सारे वेबसाइट और ऐप है, आपकी मर्जी है, आप खुद से कर लो। जिस कंपनी का लेना है, जिस इंश्योरेंस कंपनी का लेना आप उसका ले लो। जो भी प्रीमियम आपको चाहिए, कम वाला ज़्यादा वाला जैसा आपको चाहिए वो आप ले लो, कोई इशू नहीं है। मैंने छः हज़ार पाँच सौ बासठ रुपये का इसलिए लिया क्योंकि मुझे इस बाइक में जो जीरो डिप्रिसिएशन है वो भी मिल गया, जो टोटल लॉस है वो भी मिल गया, इसके अलावा जो आर टी आई यानी कि रिटर्न टू इनवॉइस है वो भी मिल गया। तो फैसिलिटी ज़्यादा मिली इसलिए मैंने ज़्यादा पेमेंट किया। आपकी मर्जी, आप चाहो तो कम पेमेंट वाला जैसा आपको सही लगे वो ले सकते हो। तो फ्रेंड्स ये है पाँच साल की Insurance policy जिसको लेकर अभी भी बहुत से लोगों को डाउट होता है। I am sure इस वीडियो से आपका जो मैक्सिमम डाउट है, जो ज़्यादातर डाउट है, वो क्लियर हो गया होगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दे। वीडियो के बारे में और चैनल के बारे में अपनी राय आप मुझे कमेंट करके जरूर बताएं। इसके अलावा अगर आप चैनल पर नए हो या अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को भी दबा ले ताकि आने वाले इंपॉर्टेंट वीडियोस के अपडेट आपको नोटिफिकेशन के थ्रू मिलते रहे। मिलते अगले वीडियो में। Thanks for watching this video. Good bye.